वर्ट इस डिजिटल मार्केटिंग डिजिटल मार्केटिंग क्या होती है क्या आप लोग डिजिटल मार्केटिंग में अपना करियर बना सकते हैं क्या ये बास सच है के डिजिटल मार्केटिंग के जो लोग होते हैं वो महीने के एंड पर अपनी सेलरी का चेक खुद लिखत टुदी वीडियो तो आल राइट गाइस मेरा नाम शाजब दानीशे और आज किस वीडियो में डिजिटल मार्केटिंग के हवाले से जितने भी कॉंसेप्ट हैं आपके वो सारे क्लियर कर दूँगा तो फर्स्ट अफॉल हम जानते हैं कि डिजिटल मार्केटिंग क्या होती है तो डिजिटल मार्केटिंग जैसे कि इसके वर्ट के अंदर हमारा क्या आ रहा है मार्केटिंग तो मार्केटिंग से मुरादी होती है कि आप कोई भी चीज़ उसको सेल आउट कर रहे हो मार्किट में जाके या मार्किट में बेट कर तो सिंपल सी हमारी यह होती है मार्किटिंग ओल राइट मार्किट के लो या मार्किटिंग के लो एक ही बात है और इसके आगे हमारा क्या लगा हुआ है digital यानि कि जैसे हम offline सारी चीजों को sell कर रहे थे marketing कर रहे थे उनको अगर हम online ले आए तो वो हमारी क्या हो जाती है digital marketing अब यह देख लेते हैं कि हम इन सारी चीजों को digital कैसे लाएंगे online कैसे लाएंगे बहुत सारे platform हैं हमारे पास जैसे के facebook हो गया हमारी क्या किलाती है digital marketing तो अभी दख मैं बहुत सादा और असान अलफाजों में आपको समझा रहा था कि digital marketing क्या होती है और मेरे ख्याल से आपको समझ में भी आ गया होगा अब हम आगे बात कर लेते हैं कि आपको जैसे मैंने starting में बताया कि जो digital marketer होते हैं वो महीने के end पे अपनी salary का चेक खुद लिखते हैं तो आप मेरे से ये पूछ रहे होंगे जहन में बात या आपके जहन में आरी होगी बात कि ये कैसे हो सकता है क्या ये मुम्किन है तो इसका जवाब मैं आपको देता हूँ तो इसका जवाब है जी हाँ एक digital marketer महीने के end पर अपनी salary का चेक खुद लिखता है ये बात 100% बिल्कुल दुरुस्त है लेकिन शर्त ये है कि वो जो digital marketer है वो अपने दम पर काम करता हो दो तरीके से salesman होते हैं एक salesman वो होता है जो के होता है commission based salesman नहाँ पर बात की जारी है commission based salesman की वो अपना चेक खुद लिखता है ठीके और जो salesman होता है उसका तो कुछ नहीं हो सकता उसको तो last में एक fix amount ही मिलना है तो नहाँ तक ये बातें clear करने के बात आगे चलता है कि क्या digital marketing आप लोगों के लिए है क्या आप digital marketing सीख सकते है तो इसका जवाब भी मैं आपको हाँ में ही दूँगा कि हाँ जी digital marketing कोई भी बंदा सीख सकता है बस उस बंदे का interest sell करने में हो उस बंदे का interest एक amount बनाने एक wealth बनाने में हो तो हाँ जी बिलकुल वो बंदा कर सकता है तो जनाब आला अगर आप लोग मुझसे पूछें कि क्या आप करेंगे या क्या आप करना जाते हैं तो मैं आपको एक advice ये देता हूँ आप लोगों के कुछ भी पूछने से पहले कि at least आप इस field के अंदर एक बार जरूर आईएगा इस field को एक बार जरूर ट्राय कीजेगा मैं आपको ये सारी बात क्यों बोल रहा हूँ क्योंकि मैं खुद एक digital marketer हूँ जो दूसरा मेरा काम है YouTube पर ये मेरा एज़ा शौक है कोई profession नहीं है फिलहाल अभी तक तो YouTube मेरा लेकिन मेरा जो main profession है वो अभी तक का रहा है मेरा digital marketing का और बहतरीन एक बहतरीन कह सकता हूँ मैं आप लोगों को कि एक profession है digital marketing तो जनाब याला ये सारी बाते जो मैंने आपको बताई है मैंने अपने experience से बताई क्योंके मैं ये काम खुद कर रहा हूँ तो मेरी आपको advice यही रहीगी कि एक बार इस field को जरूर आप लोग try कीजेगा इसके लिए कोई इतनी जादा आप लोगों को education ये knowledge की जरूरत नहीं होती हाँ माना कि आपको सीखना पड़ता है लेकिन इतना कुछ खास इतना कुछ rocket science नहीं है कि आपको बहुत जादा time लगेगा आप नहीं सीख पाएंगे तो जनाब याला ये था सारा कुछ जो कुछ मैंने आपको बताया तो उमीद करता हूँ सारा कुछ आपको सही से समझ में आ गया होगा तो इसी उमीद के साथ आपसे एक बात और पूछना चाता हूँ मैं कि अगर आप digital marketing सीखना चाते हैं तो आप मेरे को बता सकते हैं जिस तरीगे से मैंने आप लोगों के लिए CID का एक free course बनाया इस चैनल पर जो के upload है इसी तरीगे से मैं आप लोगों के लिए digital marketing का इसी तरीगे से अर्दू और हिंदी लेंग्विज में complete course बना सकता हूँ जिस से आपको बहुत help होगी अपने इस career को start करने में alright guys तो comments में मुझे बताएं कि क्या आप लोग ये digital marketing का course करना चाते हैं वो भी free of course में आगर हाँ तो comments में लाजमी बताएंगा और like जरूर कर देजेगा हमारी इस वीडियो को तो मिलते हैं next किसी वीडियो में अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा फियमान अल्ला